Good morning everyone, welcome back to the channel इस वीडियो में मैं आपको walking tour देने वाला हूँ दुबई के famous मीना बजार का So without any wasting time, let's start the video मैं prices तो सबकी नहीं बता पाऊंगा लेकिन जितना हो सकता है मैं आपको ये मीना बजार का walking tour दे देता हूँ आज मीना बजार जो डुबई के बड़ डुबई में है वो काफी famous है, specially Indian tourist में Quick overview दू तो यहाँ पर आप electronics में mainly phones, laptops, drones, camera, के बाद ज्वेलरी, perfume, dates, spice, कपड़े आदी ले सकते हो अब मीना बजार में एंटर करोगा ना, सबसे पहले तो आपको सब mobile की shops ही दिखेंगी और यहीं बई है famous city choice जो सबसे अच्छा rate देता है As per my knowledge, city choice का rate सबसे reasonable है, in fact मैंने यहाँ से GoPro 11 and memory cards भी लिए तो अगर आपको electronics चाहिए, तो मीना बजार सबसे best option है आपके लिए हाँ, try to avoid buy watches क्योंकि fake निकलने का chances ज़्यादा होता है बट अगर आपको copy watches ही लेना है, तो बिंदास ले लीजिए In fact, यहाँ पर आपको बहुत सारे लोग on the way approach करेंगे for copy bags and watches जिनकी range start होती है करीबन 100 drama से electronics के बाद मीना बजार is famous for jewelry यहाँ पर आपको काफी सारे इंडियन ब्रैंड्स जैसे कल्यान ज्वेलर्स, जोया लुकास, मलाबार, easily मिल जाएंगे जी यह है पूरी मीना बजार की gold market मेरे पिछे यह famous मीना ज्वेलर्स है यहाँ पर जोया लुकास करके है अगर आपको दिखता रहेगा आगे मलाबार है, कल्यान ज्वेलर्स है तो मीना बजार गोल्ड के लिए भी काफी famous है और यहाँ से सिफ आप 4-5 मिनिट दूर पर जाओगा ना यहाँ पर गोरदवारा भी है और टेमपल पी है मैं आपको पसनली रिकमेंड करूँगा कि आप एक बार कान ज्वेलर भी होके आईए बट इफ यू आर इंटरेस्टेट इन रोज गोल्ड ज्वेलरी देन मीना ज्वेलर से अच्छा शौप पूरे डुबाई में नहीं है सेपरेटली मैं आपको एडवाईज दूँगा फोर ज्वेलरी आप एक बार डुबाई के गोल्ड सूप मार्केट में जाकी आईए देन उनली यू डेसाइड फ्रम वेर तू बाई डुबाई गोल्ड सूप के ऊपर आप मेरी पूरी वीडियो भी देख सकते हो लिंक में आई बटन एड़ डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूँगा थर्ट आईटम है पर्फ्यूम्स मिना बजार में बहुत सारी पर्फ्यूम्स की शॉप है बट परस्नली मैं आपको रीकमेंड करूंगा to buy perfumes from perfume market जो डेरा में पड़ता है वहाँ पर आपको नसीम perfumes अजमल, अमन्जारा जैसे shops easily मिल जाएंगे अगें मैंने इसके उपर भी dedicated वीडियो बनाई है जिसका link मैं i button and description में share कर दूँगा फूर्थ item है dates and spices पूरे मीना बजार में आपको बहुत सारी spices and dates की shop मिलेंगी बट मैं आपको recommend करूँगा shop Sam Saffron यहाँ पर आपको almost हर सामान मिल जाएगा जैसे dates, honey spices, baklava etc additionally अब spice, dates कैसर जैसी चीजे दुबाई के spice market से भी ले सकते हो for more details do watch my video on Dubai spice market again इसका link में i button and description में share कर दूँगा उसके बाद आप यहाँ से sweniers भी ले सकते हो जो मैं आपको personally recommend भी करूँगा example यह बुर्ज खालीफा का shoppiece काफी अच्छा था and अगर कपडों की बात करें try to avoid buying clothes and shoes from Dubai quality भी ठीक ठाक निकलती है and unnecessary baggage क्यों carry करना है so conclusion यह है Mina Bazaar is perfect for electronics items इससे अच्छी और सस्ती market पूरे डुबाई में नहीं है but when it comes to gold, perfume, dates, spices I will suggest do check gold soup market and Dubai perfume and spice market before buying anything and don't worry Mina Bazaar जो बढ़ डुबाई में है वहां से सिर्फ एक दुबाई में आपको बोड मिल जाएगी जो आपको डेरा दुबाई में ड्रॉप कर देगी वो भी within few minutes and वहीं पर है gold market, perfume market and spice market so traveling between bird Dubai and Dera Dubai is very convenient, reasonable and super fast तो इस वीडियो को करते हैं यहीं पर and do watch my entire Dubai series for amazing shopping and activities thank you, bye bye कर दो दो आपको बादे जाएगी